सब्सक्राइब करें मेडिकल गुरुजी चैनल को और साथी दबाएं बेल आइकन को ताक कि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो तो आगते दोस्तों आप सभी का मेडिकल गुरुजी के एक फ्रेस अपीसोड में मेरा नाम है नीरव और आज ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मेडिकल गुपमेंट्स को खरीदना अच्छा है या पिर रेंट पे लेना अच्छा है काफी सारी चीज़े मैं डीकल में शेयर करने वाला हूं हो सके तो वीडियो को अन्दी तक ज़रूर से देखे असा रखता हूं आपको ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों यहां पर आज की जो एरा में हम जी रहे हैं उसमें काफी सारे लोगों को अपनी रूटीन लाइफ में मेडिकल एक्विपमेंट्स की जरूरत पढ़ती है जैसे की मोनीटर है ऑक्सीजन कॉंसेंट्रूटर है सीपैप है बाइपैप है ऐसे काफी सारे चोटे-चो आइधर मशीन खरीदे या फिर आप उसे रेंट पे ले तो अब ये दो ऑप्शन जो है उसमें से आपके लिए बहतर ऑप्शन कौंसा है यही टॉपिक पर आज बना रहा हूं काफी सारे इंफोमिशन शेयर करूंगा तो अच्छे से सारी चीसे समझने के लिए हो सके तो व आज का जो टॉपिक है वो है रेंटल वर्स पर्चेस अब यह बहुत ही इंपोर्टन चीज है कि आप सही डिसीजन ले क्यूंकि मेडिकल एक्यूपन की कॉस्स कम नहीं होती है अगर आप ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर भी लेने जाओ तो उसकी कॉस्पी तक करीबन 30,000 से 40, या फिर उससे भी करनी ज्यादा होती है तो ऐसा ना हो कि आपको गलत डिसीजन लेलो जिसकी वज़ासे ना फिर वो मशीन का यूज हो आप अपने पैसे जो है वो रिकवर कर पाओ तो इसी लिए जो कमपैरीजन में करने वाला हूं यह सारी इंफोमेशन जो देने वाला सबसे पहला जो पॉइंट आओ है डूरेशन अब डूरेशन जो हो बहुत ज्यादा इंबॉर्टन है कि आपको कितने समय के लिए कोई मेडिकल एक्विपमेंट चाहिए काही जारी एक्विपमेंट से जरूरत होती है जैसे कि हो गया बैड, एर मैट्रस, वीलचेर, या फि सबसे पहला कोईशन आपके माइंड में आना चाहिए कि मुझे कितने समय के लिए यह जो मेडिकल उसकी रिक्वार्मेंट है मान लीजे आपको सिर्फ एक महिने के लिए रिक्वार्मेंट है मलती परा मॉनिटर की अगर को मेजर सर्जरी हुई है घर पे भी सारी चीजर करन पर डे की क्वास्ट बेहती है इसे साब से अगर आप 30 दिन के लिए रेंट करते हो तो तकरीवन 6,000 रुपे से लेके 9,000 रुपे तक का आप इंवेस्टमेंट करोगे और उसी सेर अगर आप पर्चस करने जाओगे तो उसकी क्वास्ट रहेगी 50,000 to 60,000 या फिर उससे भी थोड़ी ज्यादा तो यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे हो कि आपके लिए बैटर आप्शन कौन सा है अगर आपके लिए एक फिक्स व्यूरेशन है लेकिन अगर आप यही चीज़ को सोचो कि आपको 12 महीने तक चाहिए तो वो चीज़ आपको महंगी पड़ेगी त सबसे पहले आपको यह चीज चाहिए तो आपको पता होगा कि कितने समय के लिए चाहिए अगर उनकी एज बहुत ज्यादा डॉक्टर ने बोला जब तक वह जिंदार है तब तक आपको यह चीज़ करना पड़ेगा तो बैटर है कि आप उसे पर्चेस कर लीजे लेकिन यह अपने पर्चेस कर लिया तो खतर अब एक साल तक तो आप सोचे कि आपको वरंटी का कवरेज जो है वो मिलेगा लेकिन उसके बाद को दिक्कत आए तो जो कॉस्ट होगा वो बहुत जादा हो जाता है जो एक नॉर्मल कंज्यूमर को बहुत ही जादा लगता है तो अब यह भी मुसीबत में राफस हो क्योंकि जो मेडिकल एक्यूमेंट का रिपर कॉस्ट होता है वो बहुत ज्यादा हो जाता है क्योंकि वहां पे लोकल बेस पे कुछ भी होता नहीं है तो यहां पे अगर आप जब भी जो डुरेशन क्राइटिरा कंसिडर कर रहे तो सारी चीज़ आपको ध्यान से देखके फिर इंवेस्मेंट करना है अब हम स्विच करते हैं दूसरे पॉइंट पर जो बहुत जादा इंपॉर्टन है टाइट ऑफ इक्विपमेंट अभी बहुत जादा इंपॉर्टन है मालनेजिए आपको एरबेर खरीदना है उसकी क्वालिटी इतनी हुर सकते है तो उस केसे कोगा हो गा कि पेशल इतनी रिलिफ नहीं रहीन थे मालनेजिए आपको ज़ो मशीन मिला है वो इतना प्रॉपर नहीं है आप करेगे अब वो भी आपको नहीं करना है तो आप दूसरे डिस्ट्रिबूटर को ढूंड़े यह काफी सारा बड़ा मार्केट है आपको दूसरा डिस्ट्रिबूटर मिलेगा उसकी क्वालिटी एक बार देख लीजिए आप दो दिन तीन दिन पात दिन यूज़ की जगा आपको रिल का मशीन मिल जाएगा लेकिन यहां पर जब भी आपको रेंटल मशीन खरीगते हो या यूज़ करते हो तो यूज़ करने से पहले आप उसे एक प्रॉपर क्लीनिंग दीजिए यह मतलब नहीं कि आप उसको पानी में डाल के क्लीन कीजिए लेकिन उसकी आउटर सर्फेस है उसे क्लीन कीजिए आपको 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 यूज़ कर सकते हो और जो भी डिस्पोजेबल करते हो जैसे के साथ यहां पर लगाते हो तो वह चीज़ आपके लिए आपको चूज करना है कि इतनी है सिंपल कंक्लूजन में यह देना चाहूँगा कि सारी जीज़ों को कंसीडर करके अगर आपकी जरूरत लंबे समय तक है तो बैटर आप्शन आपके लिए हमेशा पर्चेस रहेगा लेकिन अगर आप शौट टम के लिए डूंड रहे हो तो ऐसा मत सोचे कि मुझा मशीन खर अगर आपको ऐसे वीडियो देखना है तो सब्सक्राइब कीजिए मेडिकल गूरी चैनल को साथी दबाए बैल आइकन को ताकि कोई भी अपडेट में अगर आपके माइन में कोई सवाल है तो कमेंट सेक्षन आपके लिए मैं वहाँ आपसे बात करूंगा जल्दी एक फ्र करें अगर आपके लिए एक लिए देखना है